Hello everyone, welcome back to knowledge iq science. आज की वीडियो में बात करेंगे rrb group d, जो eastern railway यानी कि kolkata zone का eastern railway है, उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी जा सकती है जो 2022 में एग्ज़ाम हुआ था। तो जनरल, E W S, O B C, S C, S T सभी का वन बाई वन डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, अगर हम पिछली वैकेंसी से कंपेयर करें जो 2018 में वैकेंसी आई थी और जो ये 2019 की वैकेंसी है और 22 में एग्ज़ाम हो रहा है, इसका अगर कंपैरिजन करें so total number of vacancy 2018 में तेईस सौ सड़सठ थी और इस बार दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर है। तो वैकेंसी आप देख सकते हो कितने टाइम्स ज़्यादा है इस बार। और जो पिछली बार फॉर्म फिलअप हुए थे वो 13.5 यानी कि तेरह लाख पचास हज़ार के आसपास फॉर्म फिलअप हुए थे 2018 में, और इस बार कितने हुए हैं, मात्र ग्यारह लाख चौंसठ हज़ार फॉर्म फिल हुए हैं इस वैकेंसी, अगर इसे कंपेयर करें तो। और इसमें वैकेंसी देख लो और इसमें देख लो कितनी वैकेंसी है। सो, अगर पर शिफ्ट शिफ्ट अगर कंपटीशन देखें पर सीट, यानी कि एक सीट पे 570 लोग फाइट कर रहे थे पिछली बार, और इस बार एक सीट पे ला मात्र 107 लोग फाइट कर रहे हैं। कितने? 107। तो ये डेटा आप देख सकते हो कि कट ऑफ में कितना डिफरेंस आएगा। वैकेंसी का अंतर देख लो आप और फॉर्म फिलअप का अंतर देख लो। पिछली बार आपको पता है 2018 में टोटल लगभग वन पॉइंट यानी कि एक करोड़ नवासी लाख फॉर्म फिल हुए थे अगर हम चौंसठ हज़ार वैकेंसी की बात करें, और इस बार जो एक लाख तीन हज़ार वैकेंसी है इसमें मात्र एक करोड़ पंद्रह लाख के आसपास फॉर्म फिलअप हुए हैं अगर इसे कंपेयर करते हैं तो। ये पिछली बार का कट ऑफ है जो 2018 में गया था kolkata zone में। यहाँ पर देख सकते हो जनरल की है अस्सी पॉइंट फाइव सेवन और ओबीसी की है seventy one point seven seven और एससी की है seventy one point six zero और एसटी कैंडिडेट की fifty five point seven six है। ये नॉर्मलाइजेशन के बाद है, ये ध्यान रखना आप, नॉर्मलाइजेशन के बाद है, ये रो स्कोर नहीं है। आपको पता है नॉर्मलाइजेशन में किसी स्टूडेंट के 10 मार्क्स इंक्रीज हुए थे, किसी के 15, किसी के 20, किसी के 30 भी इंक्रीज हुए थे। उसके बाद ये मार्क्स है, ये ध्यान रखना है, रो स्कोर नहीं है। आप पता चले अभी आपको कुछ हो जाए, क्योंकि इस बार का पेपर आपको पता है कितना टफ आया है, तो कंपैरिजन हो ही नहीं सकता 2018 की वैकेंसी से। इस बार नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ही ज़्यादा है अगर पिछली से कंपेयर करें, फॉर्म कम हुए हैं, कंपटीशन कम है और पेपर बहुत ही ज़्यादा इस पर टफ आया है अगर हम पिछले को कंपेयर करें तो। तो कट ऑफ कितनी जानी चाहिए आपको खुद ही पता होना चाहिए कि लो जाएगी अगर इन्हें कंपेयर करें। अब आगे बात करते हैं। सो, इस बार का हम डेटा देखते हैं। टोटल मैंने आपको बताया ग्यारह लाख चौंसठ हज़ार छः सौ बयासी फॉर्म इस बार फिल हुए थे और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दस हज़ार आठ सौ तिरसठ वैकेंसी है। पर सीट कंपटीशन 107 है। और आपको पता है अटेंडेंस कितनी कम गई है, मैक्स टू मैक्स इसमें 45% गई होगी अटेंडेंस, इसकी इससे ज़्यादा नहीं गई है। आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो कि जिस दिन आपका एग्ज़ाम था उस रूम में टोटल नंबर ऑफ सीट कितनी थी और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने थे आपके रूम में जब एग्ज़ाम हुआ था, और आपके अभी रो स्कोर कितने आ सकते हैं निगेटिव को हटाने के बाद, ठीक है। सपोज़ अगर आपने 60 अटैम्प्ट किए और उसमें से 3 निगेटिव हो गए, आप चेक करते हो आके, तो 57 आपके राइट हैं और एक माइनस हो गया, यानी कि 56 आपके बिल्कुल सही हैं रो स्कोर। तो ये कमेंट कर सकते हो रो स्कोर आपके बिल्कुल सही वाले। सो अगर हम यहाँ पे 45% भी लेते हैं कि अटेंडेंस 45% रही, तो अगर हम 107 का 45% निकालोगे तो लगभग 48 आएगा, 48 स्टूडेंट, यानी कि पर सीट कंपटीशन अब कितना हो गया 48। मैक्स टू मैक्स 50 चली जाएगी, थोड़ा बहुत अटेंडेंस ज़्यादा रहा, लेकिन 45% से ज़्यादा अटेंडेंस नहीं है। तो आप 48 स्टूडेंट को मान सकते हो कि यानी कि एक सीट पे 48 स्टूडेंट फाइट कर रहे हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं। सो, अभी आपने देखा एक सीट पे 48 स्टूडेंट फाइट कर रहे हैं, अगर 45% स्टूडेंट एग्जाम दिया है। अब आपको पता है फिजिकल एफिशिएंसी जो टेस्ट होगा वैकेंसी से 3 गुना ज़्यादा कैंडिडेट लिए जाएंगे, यानी कि 10,873 वैकेंसी है, इसका 3 गुना करोगे तो लगभग 33,000 प्लस वैकेंसी है, 33,000 प्लस है, तो 48 को 1/3 से डिवाइड करोगे तो 16 आ गया, यानी कि पर सीट कंपटीशन पीईटी के लिए, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए कितने हैं, 16 कैंडिडेट हैं, ठीक है। यानी कि एक सीट पे 16 कैंडिडेट फाइट कर रहे हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट देने के लिए। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही हो, कुछ डाउट हो तो कमेंट में पूछ सकते हो आप। सो, इस बार क्या, इस बार परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है। पिछली बार और मेथड अप्लाई किया जाता था, ये परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन बहुत ही ज़्यादा एक्यूरेट है अगर हम पिछले से कंपेयर करें। देखिए 100% एक्यूरेट कोई भी नहीं होता है, ठीक है। और ये कैसे लागू होता है एग्ज़ाम में, सपोज अगर 3 शिफ्ट हुआ, 3 शिफ्ट में एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ, पहली शिफ्ट बहुत ही हार्ड I, उसमें जो टॉपर स्टूडेंट था उसके 65 नंबर आए, दूसरी थोड़ी ईजी I, तो दूसरी ईजी I तो उसमें टॉपर का जो मार्क्स है, जो सबसे ज़्यादा टॉपर स्टूडेंट है उसके 80 नंबर आए, और थर्ड शिफ्ट में और ज़्यादा ईजी I तो उसमें जो टॉपर स्टूडेंट था उसके नब्बे परसेंट, नब्बे नंबर आए। तो अब देखिए जो हार्ड शिफ्ट थी उसे 100% मान लिया जाएगा, ठीक है, और 80 वाले को भी 100% मान लिया जाएगा, 90 वाले को भी 100% मान लिया जाएगा परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन में। तो अब यहाँ पर देख सकते हो 65 था और ये 80 है और ये 90 है, लेकिन तीनों को 100% मान लिया गया क्योंकि 65 वाला हार्ड शिफ्ट होगा इसलिए टॉपर के कम आए, सेकंड वाला थोड़ा कम हार्ड होगा तो 80 आएगा, थर्ड वाला सबसे इजी था तो इसमें थोड़े ज़्यादा आगे 90 आगे टॉपर के। सो यहाँ पे सबको एक इक्वल मान लिया जाएगा, क्योंकि ये हार्ड शिफ्ट थी तो कम अटैम्प्ट करेंगे, लेकिन इसे सौ मान लिया जाएगा। तो मार्क्स का डिफरेंस देख, क्या देख सकते हो आप, यहाँ पे पंद्रह का डिफरेंस है, यहाँ पे दस का है, ठीक है। अगर हम इसे और लास्ट वाले को कंपेयर करें तो कितना आ गया आपका, पच्चीस नंबर का डिफरेंस आ गया, ठीक है। तो देखिए अगर रो स्कोर को कंपेयर करें तो इसमें भी मार्क्स बढ़ते हैं, लेकिन एक्चुअल में कहते हैं कि मार्क्स परसेंटाइल में नहीं बढ़ते हैं। लेकिन आप कंपेयर कर सकते हो, हार्ड शिफ्ट में पिछहत्तर का, पैंसठ का सौ हो गया और जो इजी शिफ्ट था उसमें नब्बे का सौ हो गया, तो बराबर ही तो हो गया ना, पैंसठ से नब्बे वाला बिल्कुल बराबर हो गया। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे पैंसठ वाला और नब्बे वाला और अस्सी वाला तीनों बराबर हैं, तो इनका डिफरेंस तो देख सकते हो ना आप। तो नॉर्मलाइजेशन में भी मार्क्स एक तरह से मान सकते हो कि आप बढ़ता ही है, ठीक है। फाइनली बात करते हैं कि इस बार कितना कट ऑफ मार्क्स जा सकता है। आपको मैंने सारा डेटा दिखा दिया है कि पर seat competition physical efficiency test के लिए कितना है, सोलह है। सो अब हम बात करेंगे कि जो रो कट ऑफ मार्क्स होगा, यहाँ पे मैंने raw score cut off marks बताया है, नॉर्मलाइजेशन के बाद नहीं बताया मैंने, ठीक है। जो आपके एक्चुअल नंबर आ रहे हैं अभी उसके बेस पे मैं बताऊंगा कि जब आंसर की आ जाएगी आपके जितने भी पॉजिटिव होंगे और निगेटिव होंगे सबको कट के, सपोज अगर आपके साठ नंबर आए तो उसके बेस पे मैं बता रहा हूँ, नॉर्मलाइजेशन के बेस पे नहीं। तो raw score cut off for PET physical efficiency test के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। इसमें जनरल की मैक्स टू मैक्स 55 जाएगी, ईडब्ल्यूएस की 52 जाएगी, ओबीसी की 51 जाएगी, एससी की 49 जाएगी और एसटी कैंडिडेट की 46 जाएगी। और ज़्यादा ही हार्ड है उसमें प्लस माइनस आप थ्री कर सकते हो, इसमें माइनस थ्री, इसमें माइनस थ्री फोर और इसमें माइनस टू, इसमें माइनस टू। इससे ज़्यादा जो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए रो है, रो कट ऑफ मार्क्स है, इतना ही रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं जा सकता है। सो यही मुझे बताना था। ये जितना भी डेटा दिखाया मैंने बिल्कुल ऑफिशियल है आपको, ये सारी चीज़ें मैंने जो बताई है आपको ये खुद भी आप क्रॉस वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो सब्सक्राइब कर देना। एग्जाम से रिलेटेड अपडेट आपको मिलने लगेगी। Thank you guys.